Hello दोस्तों, नमस्कार। HRVPO आपके अपने YouTube channel पर आपका स्वागत है। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल सके। धन्यवाद।
आज आप इस वीडियो में देखेंगे व जानेंगे जिला सोनीपत के भोगीपुर गांव के बारे में। यह भोगीपुर गांव का मेन सड़क मार्ग है। भोगीपुर गांव भारत के राज्य हरियाणा जिला सोनीपत की तहसील Ganaur का एक गांव है। यह गांव समुद्र तल से 231 मीटर ऊंचाई पर है। भोगीपुर गांव भारत के हरियाणा में सोनीपत जिले की Ganaur तहसील में बसा हुआ है। यह गांव उपजिला मुख्यालय Ganaur से लगभग 4.5 किलोमीटर और जिला मुख्यालय सोनीपत से लगभग 16 किलोमीटर दूरी पर है। सन 2009 के आंकड़ों के अनुसार भोगीपुर गांव एक ग्राम पंचायत है। गांव का भूमि क्षेत्र 196 हेक्टेयर है। सन 2011 की जनगणना के अनुसार भोगीपुर गांव की कुल जनसंख्या 4426 है, जिसमें से पुरुषों की जनसंख्या 2405 है, जबकि महिलाओं की जनसंख्या 2021 है। यह गांव राज्य हरियाणा की पावन धरती पर बसा हुआ है। भोगीपुर गांव की साक्षरता दर 71.22% है, जिसमें से 78.75% पुरुष और 62.25% महिलाएं साक्षर हैं। भोगीपुर गांव में लगभग 835 घर हैं। भोगीपुर गांव का डाक प्रधान कार्यालय Ganaur है। यहाँ का पिन कोड 131101 है।
जब प्रशासन की बात आती है तो भोगीपुर गांव का प्रशासन एक सरपंच द्वारा किया जाता है, जो स्थानीय चुनाव द्वारा गांव का प्रतिनिधि चुना जाता है। सन 2019 के आंकड़ों के अनुसार भोगीपुर गांव Ganaur विधानसभा क्षेत्र और सोनीपत संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। Ganaur सभी प्रमुख आर्थिक गतिविधियों के लिए भोगीपुर गांव का निकटतम शहर है। यह गांव बहुत ही सुंदर गांव है। गांव में सभी तरह की सुविधाएं उपलब्ध हैं। गांव में उप स्वास्थ्य केंद्र, चौपाल, पानी का तालाब, मंदिर बने हुए हैं। यह आयुष्मान भारत हेल्थ सेंटर है जो गांव के बाहरी ओर बना हुआ है। यह भोगीपुर गांव का प्राचीन मंदिर है जो भगवान शिव शंकर जी को समर्पित है। मंदिर के अंदर भगवान शिव शंकर जी का शिवलिंग स्थापित है। भोगीपुर गांव में सभी जाति के लोग निवास करते हैं, वह आपसी भाईचारे से रहते हैं। गांव की स्थानीय भाषा हिंदी व हरियाणवी है। गांव के लोगों का मुख्य व्यवसाय कृषि व पशुपालन है। जिला सोनीपत, पानीपत, रोहतक भोगीपुर गांव के नज़दीकी ज़िले हैं। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आएगी। bhogipur gaon ki video देखने के लिए आपका धन्यवाद।